हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का हमारे इस यूट्यूब चैनल में स्वागत है। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में जो पढ़ेंगे वो पढ़ेंगे Runge Kutta method for second order ordinary differential equation. इससे पहले की वीडियोज़ में हम Runge Kutta method for differential equation and Runge Kutta method for simultaneous differential equation पढ़ चुके हैं और साथ में ही बहुत सारे हम न्यूमेरिकली मेथड जिनसे हम डिफरेंशियल इक्वेशंस को सॉल्व करते हैं और अप्रोक्सीमेट सॉल्यूशन निकालते हैं, वो हम सब कुछ पढ़ चुके हैं। इस वीडियो में हम जो हम सेकंड ऑर्डर differential equation को Runge Kutta method की हेल्प से किस तरह से सॉल्व करते हैं। तो consider the second order differential equation. हमने सपोज की कि इस तरह से differential equation है d square y upon d x square equal to function of x y and d y upon d x, जहाँ पे गिवन कंडीशन जो है वो है वाई एट एक्स जीरो पे वाई जीरो है और y dash at x zero पे वाई जीरो डैश है। तब इसको हम सॉल्व करने के लिए क्या करते हैं, let d y upon d x को हम ले लेते हैं z, then d square y upon d x square जो बन जाता है वो बन जाता है d z upon d x. तो बेसिकली ये हमारे पास d square y upon d x square बन गया d z upon d x equal to phi x y और जेड, यानी जो फंक्शन बन गया है वो एक्स वाई और जेड का फंक्शन बन चुका है। वाई एट एक्स जीरो बराबर वाई जीरो है ही हमारे पास, एंड वाई डैश जब वाई जीरो ये, ये हमारे पास चेंज हुआ है तो ये कंडीशन भी चेंज होगी, क्योंकि जब हमारे पास d y upon d zero दिया हुआ है, ये, ये क्या है हमारे पास बेसिकली जेड, तो ये, ये एट जीरो तो जेड डैश एट जीरो पे एक्स जीरो पे ये हमारे पास जेड जीरो हो जाएगा। तो फ्रेंड्स इस तरह से हमारे पास गिवन कंडीशंस जो थी वो चेंज हो चुकी हैं। अब ये हमारे पास चेंज हो चुके हैं तो the problem जो ये, ये जो प्रॉब्लम थी ये अब रिड्यूस हो चुकी है। हमारे पास दो differential equation बन चुकी है, एक तो d z upon d x equal to phi x y z और साथ में एक differential equation क्या बनी थी d y upon d x equal to z, ये differential equation. और जहाँ पे गिवन कंडीशन क्या थी एक्स जीरो बराबर y zero and z at x zero पे जेड जीरो में रिड्यूस हो गई। तो ये जो differential equation है ये साइमल्टेनियस differential equation है जो कि हमने अपने प्रीवियस वीडियो में सॉल्व की थी। तो इस तरह से ये differential equation है जो simultaneous differential equation d y upon d x equal to z, जिसको हमने मान लिया f one x y z and d z upon d x equal to f two x y z such that f x zero बराबर y zero and z at x zero बराबर जेड जीरो। तो ये प्रॉब्लम जो है इसी तरह सॉल्व की जा सकती है जैसे हमने साइमल्टेनियस differential equation सॉल्व की थी। तो इसको हम एग्जांपल लेते हैं। ये एग्जांपल है solve y double dash equal to x y dash minus y, जहाँ पे गिवन दिया हुआ है वाई जीरो बराबर three and y dash zero बराबर जीरो, यानी वाई एट जीरो पे तो थ्री है और वाई डैश एट जीरो पे जीरो है।
और टू अप्रोक्सीमेट हमें जीरो पॉइंट वन पे इसकी वैल्यू निकालनी है। तो गिवन डैश डेट गिवन है हमारे पास y double dash equal to x y dash minus y at y zero पे थ्री एंड वाई डैश जीरो पे ये हो गया जीरो। लेट वाई डैश बराबर जेड, हमने ले लिया वाई डैश जो है वो जेड है। देन डी इसका डिफ्रेंशिएट किया विद रेस्पेक्ट टू एक्स दोनों तरफ, तो ये हो गया d y basically d square y upon d x square equal to d z upon d x होगा, जिसको हमने डिनोट कर दिया ये वाई डबल डैश से और इसको जेड डैश से। तो ये हो गया y double dash equal to z dash. So equation one जो, जो थी ये हमारे पास रिड्यूस हो चुकी है। पहले तो हमारे पास ये इक्वेशन की वाई ये sorry y dash equal to z, ये इक्वेशन इक्वल टू हमने ये मान लिया f one x y z, और सेकंड जो है ये इक्वेशन हमारे पास जो रिड्यूस हुई थी ये हुई थी z dash equal to basically y double dash बराबर जेड डैश और ये हुए एक्स जेड माइनस वाई। इसको हमने लिया f two x y z, तो इसको हमने मान लिया एफ टू और इसको मान लिया फंक्शन एफ वन। और साथ में गिवन कंडीशन जो थी वाई जीरो बराबर थ्री रहा, और ये हमारे पास जो कि वाई डैश था तो ये वाई डैश को हमने क्या ले लिया था, वाई डैश जो बेसिकली जेड था, तो वाई डैश जीरो बराबर हो गया जेड एट जीरो, तो ये हमारे पास जीरो था तो ये जीरो हो गया। तो गिवन कंडीशन हो गई हमारे पास एक्स जीरो पे जीरो, वाई जीरो पे थ्री एंड जेड जीरो पे जीरो। तो इस तरह से ये गिवन कंडीशन भी बन चुकी है और ये साइमल्टेनियस differential equation भी बन चुकी है। अब इसको हम सिंपली सॉल्व करते हैं जैसे कि हमने पहले सॉल्व किया था। नाउ अब के वन हम निकालते हैं। के वन जो है वो है हमारे पास h f one x zero y zero z zero, but f one जो क्या है, एफ वन है हमारे पास सिंपली जेड, तो वहाँ से ये हो जाएगा, हो जाएगा एच और जेड जीरो, तो ये zero point one into z zero की वैल्यू क्या है हमारे पास, जेड जीरो की वैल्यू एट जीरो पे जो थी वो जीरो, तो ये हमारे पास जीरो हो चुका है। L two h f two x zero y zero z zero, और एफ, एफ, एफ टू क्या था, वो था हमारे पास एक्स जेड माइनस वाई, तो x, x zero y zero z zero पे जो फंक्शन होगा वो होगा x zero z zero minus y zero. अब x zero z zero and y zero की वैल्यू हमारे पास नोन है, ये वैल्यू पुट करके सॉल्व किया हमने तो ये आ गया minus zero point three. K two के लिए निकाला तो के टू जो है आएगा वो आएगा h f one x zero plus h y two y zero plus k one by two and z zero plus l one by two. Value put की, एच की वैल्यू हम जीरो पॉइंट वन लेके चली रहे हैं, के वन की वैल्यू ये निकाल चुके हैं हम, के एल वन की वैल्यू ये निकाल चुके हैं। फंक्शन में सिंपली वैल्यू पुट की और सॉल्व किया तो ये आ जाएगा हमारे पास के टू बराबर। इसी तरह एल टू के लिए h f two x zero plus h y two y zero plus k one by two and z zero plus l one by two, इसमें वैल्यू पुट की तो ये आ जाएगा हमारे पास minus zero point three zero zero seven five. K three के लिए सॉल्व किया तो h f one x zero plus h y two y zero plus k two by two plus z और z zero plus l two by two.
तो ये हो जाएगा हमारे पास जब वैल्यू पुट की तो यह minus zero point zero one zero three seven five, क्योंकि सारी वैल्यूज हमारे पास नोन है, के टू की और एल टू की वैल्यू हम निकाल चुके हैं। एल थ्री के लिए हमने H F two X zero plus H Y two Y zero plus K two Y two and Z zero plus L two Y two, तो इस पर हमने वैल्यू पुट की तो minus zero point three zero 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 one eight. और के फोर के लिए निकाला तो एच एफ वन बराबर X zero plus H Y zero plus K three and Z zero plus L three. H H K three और जेड थ्री की वैल्यू नोन है, जेड जीरो वाई जीरो और एक्स जीरो की वैल्यू दी हुई है हमारे पास, तो ये हो गया माइनस, इसको जब वैल्यू पुट की तो आ जाएगा फंक्शन की value minus zero point zero three zero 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 one. L four के लिए हमारे पास एफ टू फंक्शन में हमने पुट की H F two X zero plus H Y zero plus K three plus Z zero plus L three में वैल्यू पुट की तो ये आ जाएगा minus zero point three zero one four nine six two. अब के बराबर क्या होता है, के बराबर होता है one upon six K one plus two K two plus two K three plus K four. तो ये हमारे पास K one K two K three value है हमारे पास, ये हमारे पास यहाँ से आ गया। और एल वन एल की वैल्यू क्या होती है, one upon six L one plus two L two plus two L three plus L four. तो एल की वैल्यू भी हमारे पास यहाँ से वैल्यू पुट की L one L two L three की, तो ये आ गया। बट अब हमें चाहिए वाई एट वन पे, तो वाई एट वन पे बेसिकली क्या है, Y X zero plus H पे, तो ये हो जाएगा वाई एट जीरो प्लस के। तो वाई एट जीरो पे जो ये हमारे पास था जो कि गिवन कंडीशन था और के की वैल्यू हमने निकाली है, तो ये हो गया basically Y at zero point one पे हमें निकालना था। ये हमारे पास यहाँ पे आंसर हो गया फ्रेंड्स। बट हम जेड वन भी निकाल रहे हैं, क्योंकि जेड वन क्यों निकाल रहे हैं हम, पहले हम जेड जीरो निकाल लेते हैं, उसके बाद मैं बताऊंगा जेड वन हम क्यों निकाल रहे हैं। तो जेड जीरो पॉइंट वन के लिए जेड जीरो प्लस एल, तो ये हो गया जेड जीरो की वैल्यू जीरो थी और एल बराबर ये हो गया, तो ये आ गया minus zero point three zero zero four nine nine nine. अब हमें यहाँ पे इस, इस क्वेश्चन में तो जेड वन को निकालने की ज़रूरत नहीं थी, बट अगर इन केस ये हमें कह देता कि हमें वाई एट जीरो पॉइंट टू पे चाहिए, तो वाई एट जीरो पॉइंट टू के लिए जब हम सॉल्व करते तो उसके लिए हमारे पास Z sorry Y at zero point one पे वैल्यू चाहिए होगी, जेड एट जीरो पॉइंट वन पे वैल्यू चाहिए होगी एंड एक्स बराबर तो जीरो पॉइंट वन होगा ही। तो उस तरी उस कंडीशन में हमारे पास जेड जीरो पॉइंट वन की वैल्यू निकालना इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो अगर आगे की अगर पूछता तो हम जेड जीरो पॉइंट वन की वैल्यू निकालते और सिंपली इन पॉइंट्स को लेके, इन पॉइंट्स को एज ए गिवन पॉइंट लेके और इसी क्वेश्चन में सॉल्व करते हैं। अगर आगे पूछता तो इसी क्वेश्चन में इनको गिवन पॉइंट मान लेते कि जो ये है, ये है, ये है, यानी सपोज, सपोज कर लेते कि एक्स वन वाई वन और जेड वन जो है वो गिवन पॉइंट है। तो यहाँ पे जहाँ पर भी एक्स जीरो वाई जीरो और जेड जीरो आया है वहाँ पे एक्स वन वाई वन और जेड वन पुट कर देते और सेम इसी फॉर्मेट में क्वेश्चन को सॉल्व करते और सॉल्व करके जो आंसर आता है उसके लिए हम वाई एट जीरो पॉइंट टू पे भी वैल्यू निकाल सकते थे। तो इस तरह से सेकंड ऑर्डर differential equation भी हम सॉल्व कर सकते हैं बाई Runge Kutta method.
इस वीडियो में इतना ही फ्रेंड्स। नेक्स्ट वीडियो में हम जो पढ़ेंगे वो पढ़ेंगे हम प्रेडिक्टर करेक्टर मेथड, जो कि और भी अप्रोक्सीमेट, ज़्यादा अप्रोक्सीमेट सॉल्यूशंस देता है Runge Kutta method से। Thank you friends.